हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study Nonstop पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग इंग्लिश के क्वेश्चंस करेंगे और इस प्रैक्टिस सेट में जो भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं ये सभी क्वेश्चंस इलाहाबाद हाई कोर्ट में प्रीवियस ईयर्स में जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसी पैटर्न पर आधारित क्वेश्चंस यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किए हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके आने वाले इलाहाबाद हाई कोर्ट एग्जाम के लिए, ग्रुप डी या ग्रुप सी किसी भी एग्जाम के लिए, और इसके अलावा भी किसी अन्य परीक्षा के लिए जहाँ पे इंग्लिश के क्वेश्चंस आते हैं उन सभी के लिए क्लास हेल्पफुल होगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दिया गया है select the most appropriate antonym of given word. आपको वर्ड दिया गया है प्रोफाउंड, इसका एंटोनिम यानी कि अपोजिट बताना है। प्रोफाउंड इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है गहरा, गहरा या गहन। तो पहला ऑप्शन है सुपरफिशियल। सुपरफिशियल जिसका मतलब होता है छिछला, छिछला या सतही। और ऑब्सक्योर मतलब क्या होता है? तो दोस्तों ऑब्सक्योर मतलब होता है धुंधला, धुंधला या अस्पष्ट। और इंटेंस, इंटेंस मतलब होता है तीव्र। और स्टबर्न मतलब जिद्दी होता है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो प्रोफाउंड मतलब गहरा या गहन, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सुपरफिशियल। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है change the sentence into indirect speech. Sentence को इनडायरेक्ट में बदलना है। दिया गया है I said to him look at this picture, मैंने उससे कहा इस पिक्चर को देखो। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका इनडायरेक्ट क्या हो गया, आई सेड टू हिम। तो दोस्तों ये जो है इंपरेटिव सेंटेंस है और इंपरेटिव सेंटेंस में कनेक्टिव आता है टू, तो टू यहाँ पे आपको सब में दिया गया है। तो I said to him look at this picture, और इंपरेटिव में जो है आप ये देखते हैं कि जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका सेंस कैसा है। अब यहाँ पे रिक्वेस्ट का सेंस तो आ नहीं रहा है, तो यहाँ पे रिक्वेस्टेड नहीं होगा, ना ही एडवाइस का सेंस आ रहा है तो एडवाइस भी नहीं होगा, और ना ही ऑर्डर का। वो ऑर्डर नहीं दे रहा है कि आप इस पिक्चर को देखो, वो सिंपली ऐसे कर रहा है कि इस पिक्चर को देखो, ठीक है। तो यहाँ पे ऑर्डर जैसा कोई सेंस नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे आस्क्ड हो जाएगा, ठीक है। सेड टू का आस्क्ड हो जाएगा, I asked him to look at this picture, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है find out which part of sentence has an error. Sentence के किस भाग में एरर है, दिया गया है foolishly Rama threw some water on the electric heater when it catches fire he got a shock. तो बताइए किस पार्ट में एरर है, अगर कोई एरर नहीं तो आपका आंसर क्या होगा, option D. Foolishly Rama threw some water, मूर्खतापूर्वक रामा ने फेंका कुछ पानी on the electric heater, electric heater पर, when it catches fire and he got a shock.
तो क्या यहाँ पे कैचेस होगा? तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप देखेंगे पास्ट टेंस का स्ट्रक्चर चल रहा है, रामा थ्रू यहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म है, और यहाँ पे भी आप देखेंगे ही गॉट ए शॉक, तो पास्ट टेंस की वर्ब यहाँ भी आनी चाहिए, कैच नहीं होगा, कैचेस नहीं होगा, कैच की सेकंड फॉर्म है कॉट, तो कॉट यहाँ पे हो जाएगा। When it caught fire and he got a shock, जब इसने आग पकड़ लिया था तो उसने जो है पानी फेंका और उसको क्या लगा, ही गॉट ए शॉक, उसको झटका लगा। ठीक है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, किस पार्ट में गलती है, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the most appropriate meaning of given idiom. Idiom आपको दिया गया है, इसका मीनिंग बताना है। दिया गया है to give oneself airs, to give oneself airs, इसका मतलब क्या होता है, अपने आप को बेहतर दिखाने की कोशिश करना, अपने आप को बेहतर दिखाने की कोशिश करना, या फिर हम कह सकते हैं अहंकार पूर्वक व्यवहार करना, अहंकार पूर्वक व्यवहार करना, ये दिखाना कि मैं ही सबसे श्रेष्ठ हूँ। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन है स्पेस टू ब्रीथ, मतलब सांस लेने की जगह, तो ये तो यहाँ पे बिल्कुल सेंस नहीं बनेगा, टाइम नहीं होगा। एक्टिंग स्ट्रेंज, अजीब तरीके से व्यवहार करना, तो ये भी नहीं होगा। बिहेव एरोगेंटली, यानी कि अहंकार पूर्वक व्यवहार करना, तो यही इसका राइट आंसर होगा, बिहेव एरोगेंटली। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the option that can be used as a one word substitute for the given words. In words के लिए एक वर्ड आपको बताना है। दिया गया है a person who has lost the protection of the law, एक व्यक्ति जिसने खो दिया है प्रोटेक्शन ऑफ द लॉ, यानी कानून का संरक्षण जिसने खो दिया है, यानी कि उसको जो है कानून का कोई संरक्षण अब नहीं प्राप्त है क्योंकि उसने ऐसा गलत काम कर दिया होगा। पहला ऑप्शन है आउटलॉ। आउटलॉ मतलब क्या होता है, गैर कानूनी, गैर कानूनी या कोई ऐसा व्यक्ति जो नियम विरोधी हो, नियम विरोधी जो नियम को तोड़ता हो, तो उसको जो है जाहिर सी बात है अब कानूनी संरक्षण नहीं प्राप्त होगा, कानून उसके विरोध में होगा। ठीक है, या डाकू या चोर को भी कहते हैं आउटलॉ, तो यही इसका राइट आंसर होगा आउटलॉ। बाकी एमिग्रेंट, इसका मतलब क्या होता है, अप्रवासी। एमिग्रेंट मतलब क्या होता है, अप्रवासी, जो दूसरे देश से आकर के रह रहा हो। ठीक है, तो अप्रवासी इमिग्रेंट हो जाएगा। आउटकास्ट मतलब क्या होता है, आउटकास्ट मतलब होता है निर्वासित, निर्वासित जो अपनी जाति से निर्वासित हो गया हो उसको कहते हैं आउटकास्ट। और ऑर्फन मतलब क्या होता है, अनाथ, तो यहाँ पे आउट लॉ जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है find out which part of sentence has an error. Sentence के किस भाग में एरर है, दिया गया है the conference was attended by more than 100 delegates. तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे the conference was attended, passive voice का स्ट्रक्चर है, क्योंकि कॉन्फ्रेंस यानी कि सम्मेलन, ये खुद तो अटेंड करने नहीं जाएगा, इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया जाएगा, इसलिए यहाँ पे पैसिव वॉइस का जो स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, कॉन्फ्रेंस वॉज अटेंडेड किसके द्वारा, by more than 100 delegates. Conference को अटेंड किया गया 100 से अधिक प्रतिनिधियों के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पे सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी नो एरर। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है change the given sentence in passive voice. Sentence को पैसिव वॉइस में बदलना है, दिया गया है आई कैन हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। तो पैसिव वॉइस में इसको बदलेंगे। तो दोस्तों पैसिव वॉइस में अगर कोई मॉडल आपको दिख जाए तो मॉडल प्लस बी हो जाता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे कैन प्लस बी और वर्ब की थर्ड फॉर्म हो जाएगा। कैन जो है मॉडल है और कैन प्लस बी वर्ब की थर्ड फॉर्म और बाकी जो है बाई प्लस सब्जेक्ट हो जाएगा और ऑब्जेक्ट जो है पहले आ जाएगा। I can help you, you यहाँ पे ऑब्जेक्ट है पहले आ जाएगा और यहाँ पे कैन हो जाएगा, कुड यहाँ पे नहीं होगा और यहाँ कुड दिया गया है, ये दोनों ऑप्शन तो हट जाएंगे। तो you can be helped by me, ठीक है, आई जो है सब्जेक्ट है, बाई के बाद आएगा और ये ऑब्जेक्टिव केस में आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। सी में देखेंगे तो यू कैन बी हेल्प, क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म होनी चाहिए, हेल्प नहीं होगा तो इसलिए सी गलत है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, you can be help by me. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the most appropriate synonym of given word. Synonym आपको बताना है लैसिट्यूड का। तो दोस्तों लैसिट्यूड इसका मतलब क्या होता है, तो दोस्तों लैसिट्यूड मीनिंग होता है थकावट, थकावट या आलस्य। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन है स्लगिशनेस। स्लगिशनेस मतलब क्या होता है, सुस्ती या आलस्य। तो सिनोनिम आपको बताना है, तो यही जो है इसका सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन ए। बाकी यहाँ पे स्टैग्नेशन दिया गया है, स्टैग्नेशन जिसका मीनिंग क्या होता है, स्थिरता, और डिप्रेशन अवसाद, और नेक्स्ट है डेलिकेसी। डेलिकेसी मीन्स होता है विनम्रता, विनम्रता या शिष्टाचार। तो स्लगिशनेस बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है Select the most appropriate antonym. Antonym आपको बताना है गैरुलस का। गैरुलस इसका मीनिंग होता है बातूनी, बातूनी दिया गया है टॉकेटिव, टॉकेटिव मतलब भी बातूनी होता है, तो ये तो सिनोनिम हो गया इसका। और फ्रैंक मतलब क्या होता है? फ्रैंक मतलब फ्रैंक जो आसानी से लोगों के बीच में घुल मिल जाता है, ठीक है, तो ये तो यहाँ पे नहीं होगा। इनलाइटनिंग, इनलाइटनिंग मतलब क्या होता है? शिक्षाप्रद, शिक्षाप्रद, तो ये भी नहीं होगा। टैकीटर्न मतलब क्या होता है? टैकीटर्न मतलब होता है कम बोलने वाला, या हम कह सकते हैं मितभाषी, मितभाषी या कम बोलने वाला, तो यही इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, टैकीटर्न। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the most appropriate synonym of given word. Synonym आपको बताना है डेसिकेटेड का। तो डेसिकेटेड इसका मतलब क्या होता है? शुष्क, शुष्क या सूखा। तो पहला ऑप्शन है ड्राई, ड्राई ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ड्राई मतलब भी सूखा होता है। बाकी ड्रेन मतलब क्या होता है? ड्रेन मतलब नाली, और क्लियर मतलब स्पष्ट या साफ। फेड मतलब क्या होता है? फेड मतलब मुरझाना। तो यहाँ पे ड्राई बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है fill in the blanks with the most appropriate word. दिया गया है I haven't seen you dash a week. तो दोस्तों यहाँ पे I haven't, I have not seen you, और यहाँ पे क्या होगा? Within a week, since a week या फॉर ए वीक या फ्रॉम। तो विद इन या फ्रॉम तो नहीं होगा, सिंस या फॉर में से क्या होना चाहिए? तो दोस्तों फॉर आता है टाइम ड्यूरेशन के लिए और सिंस आता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, मतलब समय के किसी निश्चित बिंदु से अगर दिया गया हो तो वहाँ पे जो है सिंस आता है, जैसे कि मंडे से या जो है दो बजे से या जनवरी से, इस तरह का कोई समय का निश्चित बिंदु दिया होगा तो वहाँ पे सिंस आएगा। लेकिन एक टाइम पीरियड होगा जैसे कि एक साल से, एक हफ्ते से या तीन महीने से, ऐसा कुछ, तो वहाँ पे फॉर आएगा। तो यहाँ पे ए वीक दिया गया है एक हफ्ते से, तो यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन है तो यहाँ पे फॉर आएगा, ठीक है। I have not seen you for a week, मैंने एक सप्ताह से तुम्हें नहीं देखा है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का स्ट्रक्चर बन जाएगा और फॉर यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the most appropriate meaning of given idiom. Idiom आपको दिया गया है एट ए स्टोन्स थ्रो। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बहुत कम दूरी पर, बहुत कम दूर। इसको याद भी रख सकते हैं आसानी से, at a stone's throw. Stone जब आप फेंकेंगे तो कितनी दूर जाएगा? ज़्यादा दूर तो जाएगा नहीं, थोड़ी ही दूर जाएगा। तो एट ए स्टोन्स थ्रो यानी कि एक पत्थर फेंकने की दूरी तक, यानी कि बहुत कम दूर।
तो पहला ऑप्शन है एट ए ग्रेट डिस्टेंस, यानी कि बहुत ज़्यादा दूर, तो ये तो यहाँ पे अपोजिट हो जाएगा इसका। At a place where quarrels take place, ऐसा स्थान जहाँ झगड़ा होता है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। एट ए शॉर्ट डिस्टेंस, बहुत कम दूरी पर, और यही जो है इसका राइट आंसर है, बहुत कम दूर, एट ए शॉर्ट डिस्टेंस। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the option that can be used as a one word substitute for the given words. In words के लिए एक वर्ड बताना है, फाल्सिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट ईटीसी। तो डॉक्यूमेंट ईटीसी यानी कि दस्तावेज वगैरह, फाल्सिफिकेशन मतलब मिथ्याकरण, तो दस्तावेजों का मिथ्याकरण, और इसके लिए जो है एक वर्ड क्या हो जाएगा, दस्तावेजों का मिथ्याकरण। पहला ऑप्शन है जीरोक्सिंग। तो जीरोक्सिंग तो जो आप जीरोक्स कराते हैं, मतलब कोई डॉक्यूमेंट है उसका बिल्कुल टू कॉपी आप निकलवाते हैं तो उसको जीरोक्सिंग कहते हैं, तो ये यहाँ पे नहीं होगा, फोर्जरी हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। फोर्जरी मतलब क्या होता है, दस्तावेजों का मिथ्याकरण, मतलब जो है कोई डॉक्यूमेंट है उसको आप जो है गलत तरीके से बनाते हैं, उसमें साइन वगैरह गलत तरीके से करके आप फेक डॉक्यूमेंट जो बनाते हैं उसको कहते हैं फोर्जरी, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेमिनेटिंग मतलब लेमिनेशन कराना, तो ये तो होगा नहीं, कॉपिंग भी नहीं होगा, तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है fill in the blanks with the most appropriate word. दिया गया है once he has signed the agreement he won't be able to, अब दिया गया है डैश, तो बैकअप हो जाएगा यहाँ पे, या बैक इन या बैक इट या बैक आउट। तो दोस्तों इसका जब आप मीनिंग निकालेंगे, once he has signed the agreement, एक बार उसने एग्रीमेंट पर साइन कर दिया है, he won't be able to, तो वो वोंट बी यानी विल नॉट बी, ठीक है, वो नहीं होगा, क्या नहीं कर पाएगा, he won't be able to, यहाँ पे बैक आउट जो है इसका राइट आंसर है। बैक आउट मतलब क्या होता है, पीछे हटना, अपनी बात से मुकर जाना, मुकर जाना। तो अगर उसने एक बार साइन कर दिया है एग्रीमेंट पर तो अपनी बात से मुकर नहीं पाएगा, ठीक है, he won't be able to back out, यानी कि वो बात से पीछे नहीं हट पाएगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, बैक आउट। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the correctly spelled word, सही स्पेलिंग वाला वर्ड आपको बताना है। आपको वर्ड दिया गया है एकोमोडेट। अब यहाँ पे कौन से एकोमोडेट की स्पेलिंग सही बताना है, तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे A double C O M O D A T E, ये गलत है, और ये बी ऑप्शन है A C O double M O D A T E, ये भी गलत है। यहाँ पे डबल सी भी होता है और डबल एम भी होता है, ठीक है, A double C O double M O D A T E, C option यहाँ पे राइट आंसर है एकोमोडेट। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है समायोजित करना, समायोजित करना या जगह देना, समायोजित करना या जगह देना या जो है अनुकूल बनाना, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है fill in the blanks with the most appropriate word. खाली जगह में आपको सबसे सही वर्ड फिल करना है। दिया गया है she dash a brief appearance at the end of the party. यहाँ पे क्या हो जाएगा? Put on, put in, put across या पुट अप। तो दोस्तों पुट अप मतलब क्या होता है? विचार करने के लिए प्रस्तुत करना, ठीक है, कोई चीज़ विचार करने के लिए प्रस्तुत करना, तो ये यहाँ पे नहीं होगा। पुट अक्रॉस मतलब क्या होता है? किसी बात को किसी को समझाना, कोई बात किसी को समझाना, तो ये पुट अक्रॉस भी यहाँ पे अप्रोप्रिएट नहीं होगा। पुट इन यहाँ पे हो जाएगा। पुट इन का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है कुछ समय के लिए उपस्थिति दर्ज कराना, कुछ समय के लिए उपस्थित होना, कुछ समय के लिए उपस्थित होना या उपस्थिति दर्ज कराना। तो यहाँ पे जो है इसका सेंटेंस का मीनिंग क्या निकलेगा? She put in a brief appearance at the end of the party. तो उसने पार्टी के अंत के समय अपनी छोटी सी उपस्थिति दर्ज कराई। ब्रीफ मतलब संक्षिप्त, तो संक्षिप्त उपस्थिति उसने दर्ज कराई। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है, पुट इन। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the correctly spelled word. अब आपको सही स्पेलिंग वाला वर्ड बताना है। इमेंस आपको दिया गया है, इमेंस में कौन सा इमेंस सही है यहाँ पे बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे I double M E N C E ये गलत है, बी भी गलत है और सी भी गलत है। यहाँ पे डी इसका राइट आंसर होगा, I double M E N S E, ठीक है, लास्ट में एस ई होता है, यहाँ पे सी ई दिया गया था तो ये आप याद रखेंगे, और डबल एम होता है, I double M E N S E, immense. Immense मतलब क्या होता है? अत्यधिक। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the most appropriate antonym of given word. Antonym आपको बताना है फ्रूगैलिटी का। फ्रूगैलिटी इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कंजूसीपन, कंजूसीपन या कम खर्ची, कम खर्ची या मितव्ययिता भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो है बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। थ्रिफ्ट, थ्रिफ्ट मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब भी होता है कंजूसी, और यही जो है इसका, सॉरी ये तो एंटोनिम पूछा गया है तो एंटोनिम नहीं, ये सिनोनिम होगा। एंटोनिम यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। जेनरोसिटी, जेनरस मतलब क्या होता है? उदार, और जेनरोसिटी मतलब क्या हो जाएगा? उदारता। तो कंजूसी का अपोजिट क्या होता है? उदारता होता है। इसी तरह से फ्रूगैलिटी का हो जाएगा जेनरोसिटी। बाकी डिग्रेडेशन, तो डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? पतन। और प्रोविडेंस मतलब क्या होता है? भाग्य। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा, जेनरोसिटी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है Select the most appropriate meaning of given idiom. Idiom आपको दिया गया है बोन ऑफ कनेक्शन। तो दोस्तों बोन ऑफ कनेक्शन इसका मीनिंग बताना है। इसका हिंदी में मीनिंग होता है झगड़ा, झगड़ा या विवाद का कारण, झगड़ा या विवाद का कारण। तो अब आप आराम से बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। पहला ऑप्शन है a delicious non vegetarian item, एक स्वादिष्ट नॉन वेजिटेरियन आइटम, तो ये तो यहाँ पे नहीं होगा। बी ऑप्शन है an item which made them content, एक ऐसा आइटम जो उनको संतुष्ट कर दे, तो ये भी नहीं होगा। कॉज ऑफ क्वेरल यानी झगड़े का कारण, यही इसका राइट आंसर होगा, कॉज ऑफ क्वेरल। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है fill in the blanks with the most appropriate word. खाली जगह में आपको सबसे सही वर्ड फिल करना है। यह है the passengers were afraid but the captain dash them that there was no danger. यात्री भयभीत थे लेकिन कैप्टन ने उन्हें क्या किया, और फिर आगे दिया गया है that there was no danger, कि खतरा नहीं है, कि कोई खतरा नहीं है। तो यहाँ पे ऐसा प्रॉमिस किया या एडवाइस दिया, ऐसा सलाह दिया, तो ये भी नहीं हुआ। एश्योर्ड यहाँ पे हो जाएगा। एश्योर्ड मतलब क्या होता है, आश्वस्त किया। यात्री भयभीत थे लेकिन कैप्टन ने उन्हें आश्वस्त किया। क्या आश्वस्त किया? That there was no danger, कि वहाँ कोई खतरा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है select the option that can be used as a one word substitute for the given words. तो इनके लिए आपको एक वर्ड बताना है। दिया गया है to make atonement for one sins. To make atonement for one sins, इसका मतलब होता है अपने पापों का प्रायश्चित करना, अपने पापों का प्रायश्चित करना। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अपने पापों का प्रायश्चित करना। यहाँ पे दिए गए एक्सपीएट। एक्सपीएट मतलब क्या होता है, प्रायश्चित करना, प्रायश्चित करना, और यही जो है इसका हो जाएगा राइट आंसर। और बाकी जो है रेनाउंस, तो दोस्तों रेनाउंस मतलब होता है त्याग, और रिमोन्स्ट्रेट मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है विरोध करना, विरोध करना। रिसेंट मतलब, रिसेंट मतलब हाल में। तो यहाँ पे जो है एक्सपीएट बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है find out which part of sentence has an error. Sentence के किस भाग में एरर है। दिया गया है I told him the story in details to make him understand it fully. तो दोस्तों बताइए किस पार्ट में गलती है। I told him the story, मैंने उन्हें कहानी सुनाया इन डिटेल्स। तो दोस्तों क्या यहाँ पे डिटेल्स होगा, इन डिटेल होगा ना कि डिटेल्स। डिटेल मत, मतलब इन डिटेल मतलब विस्तार से। I told him the story in detail, मैंने उन्हें विस्तार से कहानी सुनाया, to make him understand it fully, किस लिए? उनको पूरी तरह से समझाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, किस पार्ट में गलती है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है find out which part of sentence has an error. दिया गया है Sakshi wrote essay so well that her teacher was very pleased with her. तो बताइए किस पार्ट में एरर है। साक्षी रोट एसे, साक्षी ने एसे लिखा सो वेल, इतनी अच्छी तरीके से, that her teacher was very pleased with her, कि उसके जो टीचर थे वो बहुत खुश हुए उससे। तो दोस्तों यहाँ पे एसे के पहले दा आना चाहिए, क्योंकि एक पर्टिकुलर एसे की बात हो रही है। तो उसने कोई एसे लिखा था तो उस एसे से जो है वो उसके जो टीचर थे वो इतने खुश हुए, ठीक है। तो यहाँ पे Sakshi wrote the essay so well, Sakshi ने इतनी अच्छी तरीके से एसे लिखा कि उसके जो टीचर थे that her teacher was very pleased, बहुत खुश हुए विथ हर, उससे, ठीक है। तो यहाँ पे दा होना चाहिए था, किस पार्ट में गलती है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है change the sentence into indirect speech. Sentence को इनडायरेक्ट में बदलना है, दिया गया है I said to him when will you return. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका इनडायरेक्ट क्या होगा, अब यहाँ पे विल आपको दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है, तो रिपोर्टेड स्पीच जो है इनडायरेक्ट बनाते समय विल का वुड हो जाएगा, ठीक है। तो वुड इसमें नहीं दिया गया है, विल दिया गया है, और इसमें वुड है, इसमें वुड और यहाँ भी। और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ पे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ये रिपोर्टेड स्पीच। इंट्रोगेटिव जब क्वेश्चन वर्ड से शुरू होता है तो वही क्वेश्चन वर्ड बन जाता है कनेक्टिव, ठीक है। तो यहाँ पे इफ नहीं आएगा कनेक्टिव के रूप में, वेन ही आएगा, ठीक है। यहाँ पे इफ और वेन दोनों दिया है तो वेन आना चाहिए, ना कि इफ या वेन, ठीक है। तो यहाँ पे I asked him when, ये तो गलत ही हो गया विल, और इसमें दोनों में देखते हैं I asked when she would return. तो यहाँ पे जो है I asked, उसके बाद ऑब्जेक्ट टू हिम नहीं दिया गया तो इसलिए गलत हो जाएगा। I asked और ऑब्जेक्ट भी आना चाहिए, टू हट जाएगा, हिम रहेगा। I asked him when, ये कनेक्टिव हो गया और ही हो जाएगा। यू का यू जो है सेकंड पर्सन है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, तो ऑब्जेक्ट कौन है, हिम, तो इसके अनुसार यहाँ पे ही आ जाएगा। यहाँ पे सी भी दिया गया था, ये भी गलत था। तो when he would return, यही जो है इसका राइट आंसर है, ऑप्शन डी। फिर दोस्तों नेक्स्ट, और ये जो है लास्ट क्वेश्चन है, change the given sentence in passive voice. Sentence को पैसिव में बदलना है, दिया गया है she looks after the child, वो बच्चे की देखभाल करती है। तो पैसिव बनाते समय सबसे पहले आपको क्या देखना है, टेंस देखना है। टेंस कौन सा है यहाँ पे, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, प्रेजेंट इंडेफिनिट यहाँ पे टेंस है। और प्रेजेंट इंडेफिनिट का जब पैसिव बनाते हैं तो हेल्पिंग वर्ब क्या आती है, इज या एम या आर, और बाकी जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में हमेशा रहती है, और उसके बाद बाई प्लस सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट जो है पहले आ जाएगा।
अब यहाँ पे द चाइल्ड ऑब्जेक्ट है, she looks after the child, तो द चाइल्ड जो है ऑब्जेक्ट है, पहले आ जाएगा द चाइल्ड, और द चाइल्ड सिंगुलर है तो इसके लिए इज आना चाहिए। यहाँ पे आर दिया गया है, वर तो होगा नहीं, इज होगा, तो यहाँ पे इज दिया गया है, यहाँ इज है, लेकिन यहाँ पे बीइंग लुक दिया गया है तो बीइंग यहाँ पे नहीं आएगा, इज या एम या आर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए, तो यहाँ पे लुक्ड आफ्टर थर्ड फॉर्म दी गई है, तो यही इसका राइट आंसर आएगा, the child is looked after by her. ठीक है, सी सब्जेक्ट है और ये बाद में आएगा तो ऑब्जेक्टिव केस में आएगा, बाई हर हो जाएगा, तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर आएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, और जो दोस्त नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेंगे ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होते ही उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.